ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मेंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफल है 20 नवंबर 2023 सोम बार का दिन है कार्तिक महा के शुक्लपक्ष की अश्टमी तिथी है इस दिन गोपास्टमी का महा परवर हेगा तो सबसे पहले आपको और आपके पूरे परिवार को गोपास्टमी की बहुत बहुत शुक्कामनाएं और बधायां भगवान गोपाल कृष्ण का भरपूर आशिरवात आप सभी के जीवन पर सदेव बना रहे आप सभी सुखी रहें, स्वास्त रहें, व्यास्त रहें और मस्त रहें धनिष्टा नामक नक्षत्र होगा तथा मकर राशी में चंद्रमा विराजित रहेंगे दिशासूल की अगर हम बात करें तो पूरु दिशा में रहेंगे इसलिए पूरु दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस पूरु दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अविश्यक हो तो दरपन में अपना चेहरा देख करके यात्रा का शुभारंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुभा साड़े साथ बजे से लेके नो बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुभ एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का नेर्णे आप अपने क्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दिह हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जोकी व्रश्चिक रासी में, वहीं चंद्रमा मकर राशी में, मंगल ग्रह व्रश्चिक रासी में, बुद्ध ग्रह व्रश्चिक रासी में, देव गुरु व्रहस पती जोकी मेस रासी में, शुक्र राशियां सबसेदिक भागिशा ली रेने वाली है करुक्षित्र में इनको उन्नती और प्रगती के उत्तम अउसर प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के साथ नया काम नई जुम्मेदारी इनको मिल सकती है जो भी कारी इनके द्वारा शुरू किया जाएगा उसमें आगे चल करके इनको ही फाइदा प्राप्त होगा सुर्योदय सुबह 6 बच के 41 मिनिट पर होगा तधा सुर्यास्त शाम को 5 बच के 31 मिनिट पर होगा चंद्रोदय 12 बच के 4 मिनिट रात में होगा एवं चंद्रमा का आस्त 11 बच के 11 मिनिट अगले दिन दो पहर में होगा शुब मुहुर् इस दोरान यदि आप कोई भी शुब काम करते हैं मांगलिक कारी करते हैं या नया काम करते हैं तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का से योग बन सकता है ये जो शुब मोर्त हम आपको बताने जा रहे हैं आपके इस्थानी समय के अनुसार आप इसका निर्णय करके इस समय में कोई भी शुब का मंगल कार्य प्रारंब कर सकते हैं अब हम आपको मेश से ले करके मीन सभी 12 राशिवलों का दैनिक राशिफल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अन्ति तक देखिएगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेंसरासी की भाग्गी का सितारा प्रबल होकर आपको बहुत कुछ देने का प्रयास करेगा अताह समय का सम्मान करे घर के वरिष्ट व्यक्तियों के सलहा पर अवश्य ध्यान दे सलहा रूपी उनका अशिरवाद आपके लिए लाप प्रत साबित होगा कहीं पर निवेश करने या किसी को पैसा उधार देने से पहले अच्छी प्रकार से जाच परताल अवश्य करे भावनाओं में आकर आप अपना नुक्सान कर सकते हैं किसी सेरवजेनिक इस्थान पर कोई बहस होने जैसी स्थिती बन रही है बहतर होगा कि अपने काम से ही आपको काम रखना चाहिए और उपाई के रूप में गरीब आदमी को मसूर की दाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका ओरेंज होगा अब हम बात करते हैं व्रशवरासी की इस समय लाब दायक ग्रह सितियां आपके लिए बन रही है कोई निवेश्यदी करने जा रहे हैं तो समय उत्तम है भूमे भवन वाहन भी खरीडने का आप विचार बना सकते हैं परन्तु इससे संबद्धित कोई भी कारी करने से पहले अनुभवी व्यक्ति की सला अवश्य ले धार्मिक तथा सामाजिक गतिविदियों में आपका विशेष योगदान रहेगा महत्वपून संपर्क स्थापित होने से आत्म इश्वास आपका बढ़ने वाला है और उपाई के रूप में कच्चा दूद शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाना आपके लिए शुपलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की किसी निकट संबंदी की परिक्षानी में आपकी सलहा उनके लिए हल निकालेगी आपका मैं सम्मान बढ़ेगा कुछ अप्रत्याशित चुनोतियां भी आपके सामने आएगी आप पुरे अत्मिश्वास के चांट उनका सामना करने में समर्थ रहेंगे आज किसी से भी उधार पेसा न ले इससे आपके सम्मान में कमी आ सकती है और संबंद खराब हो सकते हैं और उपाई के रूप में गाई को रोटी और गुड़ खिलाना आपके ले शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की अगर कोई शास्की कारी रुका हुआ है तो किसी अनुभवी व्यक्ति के साथ मिल करकर विर्चार विमर्श अवश्य करें आपको सफलता मिलेगी परिवार के साथ किसी धार्मिक इस्थल पर जाने का कारिक्रम आपका बनेगा घर में कोई शुब या मांगली कारिक्रम संपन होने की योजना भी बनेगी संतान पक्ष से कोई शुब समाचार मिलेगा संतान की उन्नती और प्रगती की सुचना भी आपको मिलने वाली है और आपको संतिपूर्ण तरीके से सभी काम करना चाहिए उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की परिवार से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण फैसले लेने से कोई उचित परिणाम आपके सामने आएंगे कारियर संबन दी कोई नया आउसर मिलेगा किसी खास या बड़े व्यक्ती से आपकी मुलाकात होगी और उनसे आपको फाइदा भी होगा तथा मानसिक शांती भी आपको प्राप्त होगी कुछ नई जुम्मेदारियां आपको मिलने वाली है और सकारात्मक गती विधियों के साथ आप आगे बढ़ेंगे धनलाब होगा चिंता न करे समय आपका साथ पूरा-पूरा देगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप गुड़ खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की आज कुछ नया करने की आपके अंदर एक उर्जा बनी रहेगी धर्म तथा आध्यात्म में आपकी रूची बढ़ेगी विध्यार्तियों को कैरियर से संबंदित सकारत्मक परिनाम प्राप्त होंगे उससे सुकुन भी मिलेगा व्यस्तता के बावजूद आप अपने परिवार तथा अपने रिस्तेदारों के लिए उच्चित समय निकाल लेंगे कोई भी काम करने से पहले अच्छी प्रकार से सोच विचार करना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में भगवान गणेश जी के मंदिर में बैसन से बनी मिठाई चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की ग्रहों की स्तितियां आपके लिए भरपूर सहयोगात्मक बनी हुई है आप किसी भी कारी में हाट डालेंगे उसमें सफल अवश्य ही होंगे प्रपनतु प्रापर्टी की खरीद फरोक्त संबन्दी अगर कोई कारी आप करने जा रहे हैं तो उसमें लापरवा ही बिलकुल न करे कोई भी दस्तावेज बिना पड़े हस्ताक्षर न करे आलस्य और मोज मस्ती में समय व्यर्थ व्यतीत न करे इसकी वज़े से आप अपनी कई महत्वपूर्ण उपलग्धियों को गमा सकते हैं दिखावे की प्रबत्ती से दूर रहे तथा जीवन की वास्तुक्ता का सामना करे व्यावसाई क्षेत्र में सारे फेसले खुद ही ले अज मार्केटिंग संबंदिक कारियों को इस्तगित रखे क्योंकि इनमें समय व्यर्थ होने के अलाबा कुछ हासिल नहीं होगा नोकरी में अपने लक्ष को प्राप्त करने में आप सफल रहेंगे आपको प्रमूशन भी प्राप्त हो सकता है मैंसमान के साथ आपको आर्थिक फाइडा होने का दिन भी है रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त होगा संतान संबंदी कोई कार यदी अटका हुआ है रुका हुआ है तो उसके भी शुब समाचार आपको मिलने वाले हैं उपाई के रूप में यदि आप सफेद रंग की कोई भी वस्तू का दान जैसे चावल या शकर का दान करेंगे तो आपका दिन शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं ब्रश्चिक रासी की आज आपकी आर्थिक योजना से संबंदित लक्ष आसानी से फलिभूत हो जाएंगे जिसकी वज़ा से मन प्रफुल लित रहेगा धार्मी कारियों में आपका योगदान बढ़ेगा आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी लोग आपको पसंद करेंगे किसी भी नकारत्मक परिस्थिती में अपना आपा नखोएं शांती पूर्ण तरीके से परिस्थितियों का सामना करें विध्यार्ती वर्ग भी अपनी पढ़ाई के प्रति लापरवाह हो सकते हैं जिसका दुष्प्रभाव उनके परिनाम पर पढ़ सकता है वियर्थ के बाहरी संपरकों से दूरी बना करके आपको रखना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप भगवान विश्णू जी के मंदिर में हल्दी का दान करेंगे तो आपका दिन शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की अगर कुछ परिवर्तन या सुधार संबंदी योजना आप बना रहे हैं तो उसमें आपको सफलता प्राप्त हो जाएगी नया काम नई जिम्बिदारी आपको मिलने वाली है धनलाब भी होगा इसके साथ साथ आपको सम्मान भी प्राप्त होगा यदि आप नया काम जैसे नया व्यापार शुरू करने जा रहे हैं या नई नोकरी की तलाश में हैं तो वो तलाश आपकी पूर्ण हो जाएगी लेकिन शत्रू आपको परिशान करने का प्रयास कर सकते हैं धनलाब होगा घर परिवार में नई खुशियों का आगमन होगा कोई नजदी की मित्र या रिस्तिदार जलन की भावना से आपके खिलाब कोई ने कोई अफवा फैला सकता है इसलिए ऐसे लोगों से बच कर रहे व्यापार वह कामकाच को लेकर आप बहुत गंबेर वह समारपित रहेंगे उपाय के रूप में मचलियों को आटे की गोलियां डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भाग्यशाली अंक नो होगा भाग्यशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की समान विचारधारा वाले लोगों से संपर्क होगा आपके किसी खास उनर तथा नालेज की तारीफ होगी युवा वर्ग को कोई उत्तम कारी की जुम्मेदारी मिल सकती है या बड़ी नोकरी भी उनको प्राप्त हो सकती है पिछले दिनों जो महनत की है उसके भी परिणाम देखने को मिलेंगे उपाय के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में गंगा जल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बा महत्पूर्ण कारी को करते समय घर के सदस्यों का सहयोग और सलह आपके लिए महत्पूर्ण रहेगी पारिवारिक व्यवस्था में किसी बहारी व्यक्ती का हस्त शेप न होने दे और उपाय के रूप में भोजन के साथ मीठे दही का उप्योग करना आपके लिए शुफलद खुशियां प्राप्त होगी वैस्ता भरी दिन चरिया आपकी रहेगी ठकान भी आपकी दूर होगी बच्चों से संबंदित जो समस्या है उसका भी निवारन आपको हो जाएगा ध्यान रखे कि किसी महत्यपूर्ण वस्तू को चोरी होने या खोने की आशंका है इसलिए अप उसाय में कोई बड़ा आउडर मिल सकता है इसलिए पूरी महनत और एकागरता के सांथ में आपको काम करना चाहिए और उपाए के रूप में मा लक्षमी जी को पीला फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशा करिएगा लाइक करिएगा कमिन करिएगा और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी कृष्ण सादर धन्यवाद